दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इंडिया बनाम आयरलैंड के बीच में चौथा टी ट्वेंटी मुकाबले की लाइव स्ट्रीम में। दोस्तों, आज चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जा रहा है। बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे मुकाबला आपको देखने को मिलेगा भारत वर्सेस आयरलैंड के बीच में। तो सभी लोग लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा दोस्तों। दोस्तों, ये मुकाबला इंडिया बनाम आयरलैंड के बीच में चौथा टी ट्वेंटी मुकाबले की शुरुआत हो चुकी है। टीम इंडिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है दोस्तों। खूबसूरत ग्राउंड के अंदर यह मुकाबला खेला जा रहा है दोस्तों। पहली गेंद यहाँ पे लेके दोते हुए अधीर विराट कोहली सामना करेंगे इस गेंद पर किस तरह से खेलेंगे दोस्तों। विराट कोहली ने इस गेंद को उठा के खेल दिया है, बहुत ही शानदार तरीके से शॉट किया है, पुल कर दिया है। दो रन लेंगे, प्रयास करेंगे दोस्तों, और दूसरा रन यहाँ पे पूरा करते हुए विराट कोहली। बहुत ही शानदार तरीके से बल्लेबाजी का मुजाहरा देखने को मिल रहा है यहाँ पे। अधीर की यहाँ पे तीसरी गेंद सामना करेंगे विराट कोहली। बहुत ही शानदार तरीके से बल्लेबाजी कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया शॉट खेला है अधीर ने। इस गेंद पे विराट कोहली ने शानदार तरीके से स्ट्रोक खेला था और शानदार तरीके से यहाँ पे रन बटोरते हुए स्ट्राइक रोटेट होती हुई रोहित शर्मा फ़िलहाल स्ट्राइक पे आते हुए बहुत ही शानदार तरीके से बल्लेबाजी करते हैं विराट कोहली के साथ रोहित शर्मा भी। आज के मुकाबले में अगली गेंद फिर से एक बार अधीर की सामना करेंगे रोहित शर्मा। इस गेंद को उठा के खेलने का प्रयास किया है, गेंद जा रही है हवा में, पीछे फील्डर आते हुए और सीधी गेंद हाथों में आती हुई और यहाँ पे विकेट मिलती हुई दोस्तों। आयरलैंड की टीम ने यहाँ पे विकेट चटका लिया है रोहित शर्मा का। बहुत ही शानदार तरीके से शुरुआत दिलाई है रोहित शर्मा ने। यहाँ पे कोई रन बनाया नहीं दोस्तों, आप देख सकते हो। अधीर ने अपनी गेंद डाली और रोहित शर्मा ने बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया है और छक्के के साथ उनका खाता खोलने की प्रयास था, लेकिन दोस्तों गेंद सीधी गई है फील्डर के पास और यहाँ पे इंडिया का पहला विकेट यहाँ पे गिरता हुआ दोस्तों रोहित शर्मा के नाम से। फ़िलहाल दोस्तों कप्तान रोहित शर्मा आउट हो चुके हैं। रोहित शर्मा ने एक गेंद पे कोई रन बनाया नहीं दोस्तों, आउट हो चुके हैं। अब देखना होगा नया बल्लेबाज के राहुल मैदान में आते हुए दोस्तों। एक अच्छी बल्लेबाजी की ज़रूरत है दोस्तों इंडिया की टीम की, क्योंकि शुरुआती विकेट गिर चुकी है। तीन रन के स्कोर पर एक विकेट गिर चुकी है दोस्तों। अब देखना होगा अगली गेंद किस तरह से डालेंगे अधीर, सामना करेंगे केएल राहुल। पहली गेंद खेलने के लिए तैयार केएल राहुल, पहली गेंद को इस गेंद को उठा के खेल दिया है। गेंद जा रही है हवा में, सीधी गेंद जाएगी फील्डर के पास। एक और यहाँ पे विकेट चटकाती हुई आयरलैंड की टीम। शानदार तरीके से गेंदबाजी देखने को मिल रही है यहाँ पे, बहुत ही शानदार तरीके से यहाँ पे गेंदबाजी देखने को मिल रही है और यहाँ पे विकेट गिरती हुई केएल राहुल की। हालाँकि दोस्तों उन्होंने ऑफ साइड की दिशा में शॉट खेलने का प्रयास किया, लेकिन आउट हो चुके हैं केएल राहुल। अब दोस्तों बल्लेबाजी करने के लिए हार्दिक पांड्या आ चुके हैं टीम इंडिया की तरफ़ से। देखना होगा किस तरह से बल्लेबाजी करते हैं चौथे टी ट्वेंटी मुकाबले में। हालाँकि तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में अच्छी बल्लेबाजी की थी। फिर से एक बार तैयार है हार्दिक पांड्या अपनी बल्लेबाजी करने के लिए और दोस्तों सामना करेंगे अधीर का आखिरी गेंद। अधीर की इस गेंद को उठा के खेलने का प्रयास किया है, लेकिन फील्डर के पास एक और विकेट यहाँ पे गिरती हुई। बहुत ही अच्छी गेंदबाजी और हैट्रिक चटकाते हुए यहाँ पे गेंदबाज तीन विकेट एक ही ओवर में दोस्तों चटका लिया है और आयरलैंड की टीम ने क्या कमाल की गेंदबाजी की है। हार्दिक पांड्या को भी ज़ीरो रन बनाकर आउट चलते हुए सूर्य कुमार यादव आए हैं। अब बल्लेबाजी करने के लिए अभी भी आखिरी गेंद बाकी है दोस्तों इस ओवर की। देखना होगा किस तरह से यहाँ पे इस गेंद पे शॉट खेलते हैं। अगर दोस्तों चौका छक्का लग जाए तो अच्छी रहेगी इस ओवर में। अगली गेंद फिर से एक बार बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया है, लेकिन दोस्तों गेंद ज़्यादा दूर रह गई नहीं है। दो रन ले लेंगे दोनों बल्लेबाज और शानदार तरीके से अपनी स्कोरिंग रेट को आगे बढ़ाते हुए नज़र आ रहे हैं दोस्तों। अब देखना होगा दोस्तों ओवर की समाप्ति के बाद अब देखना होगा नए गेंदबाज कौन से होंगे जो कि गेंदबाजी करने के लिए आएँगे। दोस्तों लिटल आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। देखना होगा लिटिल किस तरह से गेंदबाजी करते हैं आज के दिन में। बहुत ही शानदार तरीके से गेंदबाजी करनी पड़ेगी। सामना करेंगे यहाँ पे इस गेंद का सूर्य कुमार यादव और यहाँ पे विराट कोहली आउट होते हुए दो गेंदों पे तीन रन बनाकर विराट कोहली भी आउट हो चुके हैं दोस्तों। बहुत ही मुश्किल में लग रही है टीम इंडिया। बहुत ही शानदार तरीके से गेंदबाजी करते हुए आयरलैंड की टीम तीन गेंदों पे तीन रन बनाकर आउट हुए हैं और शुभमन गिल बल्लेबाजी करने के लिए मैदान में आ चुके हैं दोस्तों। देखना होगा शुभमन गिल आज के मुकाबले में किस तरह से बल्लेबाजी करते हैं। अभी तक तो टीम इंडिया की बात करें दोस्तों तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल में लग रही है दोस्तों टीम इंडिया। और किस तरह से अभी आगे निकलेगी और इस गेंद को उठा के खेलने का प्रयास किया, फिर से एक बार फील्डर के पास गेंद, एक और विकेट। यहाँ पे विकेट गिरती हुई नज़र आ रही है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा अच्छी अच्छी विकेट गिरती हुई नज़र आ रही है। बहुत ही शानदार तरीके से गेंदबाजी देखने को मिल रही है आयरलैंड की टीम की तरफ़ से। अब दोस्तों सूर्य कुमार यादव भी दो गेंदों पे दो रन बनाकर आउट हो चुके हैं। अब देखना होगा दोस्तों अगले गेंदबाज किस तरह से गेंदबाजी करेंगे। मोहम्मद शमी आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए। काफ़ी ज़्यादा रोमांचक मुकाबला देखने को मिल रहा है, लेकिन दोस्तों विकेट बहुत ज़्यादा गिर चुके हैं टीम इंडिया की तरफ़ से। अब देखना होगा इस गेंद पे क्या होने वाला है। लिटिल की अगली गेंद, दो गेंदों पे दो विकेट चटका चुके हैं। एक और यहाँ पे बड़ा शॉट खेलने का प्रयास नहीं किया है, लेकिन दोस्तों रन यहाँ पे दो ज़रूर से लेंगे दोनों बल्लेबाज। मोहम्मद शमी और शुभमन गिल यहाँ पे अभी तक क्रीज के ऊपर यहाँ पे टिके हुए हैं। किस तरह से बल्लेबाजी करते हैं देखना पड़ेगा दोस्तों आज के दिन में। शानदार तरीके से शॉट खेलने पड़ेंगे। अब दोस्तों अगर इस मुकाबले में जीतना है तो और इस गेंद को बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया है, फील्डर के ऊपर से निकाल दिया है, गेंद जा रही है बाउंड्री की तरफ़ और टीम इंडिया की तरफ़ से मुझे लगता है कि पहली बाउंड्री मिलती हुई चार रनों के लिए गेंद। और इस चौके के साथ यहाँ पे शुरुआत होती हुई टीम इंडिया की बाउंड्री की। शुभमन गिल ने यहाँ पे शानदार तरीके से बल्लेबाजी की है। सॉरी दोस्तों, मोहम्मद शमी ने यह चौका लगाया था और शानदार तरीके से ये चौके के साथ शुरुआत करते हुए अगली गेंद फिर से एक बार लिटिल की किस तरह से खेलेंगे, बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया है, फील्डर के ऊपर से गेंद चली गई है, मुझे लगता है कि फील्डर के पास जाएगी। फिर से एक बार रन लेते हुए सिंगल और इसी के साथ यहाँ पे पाँच गेंद हो चुके हैं दूसरी ओर की, बारह रन पाँच विकेट के नुकसान पे बहुत विकेट गिर चुकी है दोस्तों टीम इंडिया की। अब देखना होगा किस तरह से बल्लेबाजी करेंगे आगे आने वाले समय में शुभमन गिल और मोहम्मद शमी। शुभमन गिल ने फिर से एक बार गेंद को उठाया, लेकिन सीधी गेंद गई है फील्डर के पास और एक और विकेट यहाँ पे गिरती हुई। विकेट की पतन यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा जारी नज़र आ रही है दोस्तों। बहुत सारी विकेट गिर चुकी है अब टीम इंडिया की तरफ़ से। मोहम्मद सिराज बल्लेबाजी करने के लिए मैदान में आए हैं। अब देखना होगा दोस्तों मोहम्मद सिराज किस तरह से बल्लेबाजी करेंगे आज के दिन में।
काफ़ी ज़्यादा अच्छी बल्लेबाजी करनी पड़ेगी। ओवर की समाप्ति दो ओवर में लगभग यहाँ पे छह विकेट गिर चुके हैं, बारह रन का स्कोर है। काफ़ी ज़्यादा विकेट गिर चुके हैं दोस्तों, लेकिन दोस्तों अच्छी बल्लेबाजी करनी पड़ेगी शुभमन गिल को और मोहम्मद शमी को। यहाँ पे इस गेंद को उठा के खेलने का प्रयास किया है, लेकिन दोस्तों एक रन मिलेगा। बहुत शानदार तरीके से वहाँ पे फील्डिंग का नज़ारा देखने को मिल रहा है टीम इंडिया की तरफ़ से। इंडिया बनाम आयरलैंड के बीच में ये चौथा टी मुकाबला खेला जा रहा है दोस्तों। बहुत ही शानदार तरीके से इस मुकाबले की शुरुआत हुई थी। आज आयरलैंड की टीम ने बहुत ही शानदार गेंदबाजी की है। एक और बड़ा शॉट खेलने का प्रयास फील्डर के पास गेंद गई है, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पे। बढ़िया तरीके से यहाँ पे मुकाबला खेला जा रहा है दोस्तों। और अब देखना होगा दोस्तों कितने रन होंगे दोस्तों, छह विकेट तो गिर चुके हैं, लेकिन दोस्तों कितने रन हो पाएँगे अब देखना पड़ेगा दोस्तों टीम इंडिया की तरफ़ से। बहुत ही शानदार तरीके से गेंदबाजी आयरलैंड का नज़र में। एक और बड़ा शॉट खेलने का प्रयास, वहाँ पे गैप में गई है गेंद, लेकिन फील्डर यहाँ पे मौजूद है। एक रन लेंगे तब तक यहाँ पे जब तक थ्रो किया जाएगा। दोनों बल्लेबाजों ने अच्छी बल्लेबाजी का नज़ारा देखने को मिला है अभी तक। एक और यहाँ पे अच्छी गेंद डालनी पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि सामना करेंगे मोहम्मद शमी। चार गेंदों पे आठ रन बनाकर खेल रहे। अब देखना होगा इस गेंद को फिर से एक बार उठा के खेल दिया है, फील्डर के पास जाएगी गेंद। बहुत ही अच्छी गेंदबाजी देखने को मिल रही है, अभी तक बाउंड्री नहीं आ रही है, सिर्फ़ एक चौका लगा है मोहम्मद शमी के बल्ले से। और शानदार तरीके से यहाँ पे गेंदबाजी का नज़ारा देखने को मिल रहा है। अब देखना होगा अगली गेंद फिर से एक बार एस सिंह की सामना करेंगे मोहम्मद शमी। इस गेंद को उठा के खेल दिया है, मुझे लगता है कि गेंद तेज़ी की रफ्तार से बाउंड्री की तरफ़ जाती हुई, लेकिन वहाँ पे फील्डर मौजूद है। फील्डर ने जब तक थ्रो किया है तब तक यहाँ पे दोनों बल्लेबाजों ने एक रन यहाँ पे पूरा किया है। आखिरी गेंद ओवर की, अब देखना होगा आखिरी गेंद पे क्या होने वाला है। अगर दोस्तों चौका छक्का मिल जाएगा तो यहाँ पे अच्छा रहेगा ओवर। एक और यहाँ पे बड़ा शॉट खेलने का प्रयास, सीधी गेंद गई है फील्डर के पास, विकेट मिलती हुई यहाँ पे। बहुत ही खतरनाक गेंदबाजी यहाँ पे देखने को मिल रही है। और एक यहाँ पे मोहम्मद शमी छह गेंदों का सामना करते हुए नौ रन बनाकर आउट हो चुके हैं। युजवेंद्र चहल आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए मैदान में, किस तरह से चहल बल्लेबाजी करेंगे, लेकिन ओवर की समाप्ति हो चुकी है। चौथी ओवर की यहाँ पे शुरुआत होने वाली है। युजवेंद्र चहल यहाँ पे बल्लेबाजी करने के लिए मैदान में आए हैं। अब देखना होगा किस तरह से बल्लेबाजी करेंगे युजवेंद्र चहल, सामना करेंगे डैनी का। एक और बढ़िया गेंद यहाँ पे फिर से एक बार दोनों बल्लेबाजों ने एक रन ले लिया है। सिंगल के साथ यहाँ पे स्ट्राइक रोटेट का नज़ारा देखने को मिल रहा है। मोहम्मद शमी ने अच्छा शॉट खेला था, लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगली गेंद किस तरह से खेलेंगे मोहम्मद शमी। यहाँ पे युजवेंद्र चहल डेनली यहाँ पे गेंदबाजी करने के लिए मैदान में आए हैं। एक गेंदबाज के सामने अच्छी बल्लेबाजी देखने को मिलेगी। फिर से एक बार बड़ा शॉट खेलने का प्रयास, लेकिन दोनों बल्लेबाजों ने शानदार तरीके से गेंदबाजी की है अभी तक गेंदबाज ने, और बल्लेबाजों ने भी अच्छी तरीके से यहाँ पे स्ट्राइक रोटेट करने का हादसा चलाया रखा हुआ है। फिर से एक बार अगली गेंद किस तरह से खेलेंगे और बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया। इस बार गेंद तेज़ी की रफ्तार से बाउंड्री लाइन की तरफ़ जाती हुई, लेकिन वहाँ पे फील्डर मौजूद है, कोई रन नहीं मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक रन ही मिलेगा दोस्तों। तेज़ी की रफ्तार से बल्लेबाजी करनी पड़ेगी दोस्तों अगर टीम इंडिया को जीतना है इस मुकाबले में तो।
आज के मुकाबले में शानदार तरीके से यहाँ पे मुकाबला देखने को मिल रहा है। और आप सभी को बता दूँ कि बहुत बढ़िया शॉट खेलने का प्रयास चहल का, लेकिन यहाँ पे गेंद बल्ले के साथ टकराई नहीं है और यहाँ पे डॉट गेंद जाती हुई। अब देखना होगा अगली गेंद किस तरह से खेलेंगे। युजवेंद्र चहल यहाँ पे सामना करेंगे डैनली का। यहाँ पे बड़ा शॉट खेलने का प्रयास, फिर से एक बार गेंद गई है बाउंड्री लाइन की तरफ़। दो रन लेंगे दोस्तों दोनों बल्लेबाज और शानदार तरीके से अपनी स्कोरिंग को आगे बढ़ाते हुए। यहाँ पे आयरलैंड की टीम ने अभी तक सात विकेट चटका दिए हैं और दो ही इक्कीस रन ही हुए अभी तक इस मुकाबले में। तब देखना होगा किस तरह से शॉट खेलेंगे। युजवेंद्र चहल एक और बड़ा शॉट खेलने का प्रयास, लेकिन दोस्तों गेंद ठीक से बल्ले पर आई नहीं है, दूसरा रन लेने के प्रयास में है। दो रन तो ले लिए है, अब तीसरा भी लेने का कोशिश की है दोस्तों और तीसरा रन भी पूरा कर दिया है। दोनों बल्लेबाजों ने शानदार बल्लेबाजी की है और तीन रन यहाँ पे पूरा कर दिया है। अगली गेंद फिर से एक बार तैयार है। आखिरी ओवर यहाँ पे, इस ओवर में बहुत सारे रन लेने पड़ेंगे दोस्तों टीम इंडिया को अगर जीतना होगा तो। एक और बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया है, गेंद जाएगी फील्डर के पास वन बाउंस के ओर और यहाँ पे एक रन ही मिलेगा दोस्तों इस गेंद पे। अब अच्छी मुकाबले यहाँ पे देखने को मिलेंगे दोस्तों टीम इंडिया की तरफ़ से। आप सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन की भी दबाई लीजिए। बहुत ही शानदार तरीके से यहाँ पे मुकाबला देखने को मिलेगा। एक और बड़ा शॉट खेलने का प्रयास, फील्डर मौजूद है वहाँ पे। दो रन लेंगे ज़रूर से, यहाँ पे डाइव लगानी पड़ेगी और डाइव लगा दिया है, नॉट आउट है यहाँ पे। टीम इंडिया का स्कोर सत्ताईस रन सात विकेट के नुकसान पे। अच्छी गेंदबाजी की है आज के मुकाबले में आयरलैंड की टीम ने। और यहाँ पे बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया है, वहाँ पे फील्डर मौजूद है। एक रन लेंगे, दूसरा रन भी पूरा यहाँ पे करते हुए दोनों बल्लेबाज तेज़ी की रफ्तार से दौड़ते हुए। उनतीस रन हो चुके हैं सात विकेट के नुकसान पे टीम इंडिया का स्कोर। अब देखना होगा अगली गेंद किस तरह से खेलेंगे। बहुत ही शानदार तरीके से आज गेंदबाजी देखने को मिली है। एक और बढ़िया शॉट, लेकिन यहाँ पे डायरेक्ट हिट लगा है, यानी कि दोस्तों आउट है। यहाँ पे रन आउट होते हुए सात रन बनाकर चहल। अब दोस्तों आखिरी गेंद मुझे लगता है कि बाकी है, दो गेंदें बाकी है और बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं शार्दुल ठाकुर। देखना होगा किस तरह से शार्दुल ठाकुर आज के दिन में बल्लेबाजी करते हैं और बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया। एक बार फिर से मुझे लगता है कि चार रनों के लिए जा सकती है गेंद, बाउंड्री लाइन के बाहर जाती हुई गेंद जाके टकराई है बाउंड्री लाइन की तरफ़ और चार रन लगाते हुए। अब देखना होगा किस तरह से फिर से एक बार आखिरी गेंद पे खेलते शार्दुल ठाकुर ने यहाँ पे मोहम्मद सिराज ने अच्छी गेंद को फ्लिप किया है और चौका। एक और बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया। मुझे लगता है कि ये गेंद भी बाउंड्री लाइन की तरफ़ जा सकती है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे फील्डर मौजूद है। ओवर की समाप्ति होती हुई पाँच ओवर का यहाँ पे खेल समाप्त होता हुआ टीम इंडिया ने यहाँ पे शानदार बल्लेबाजी दिखाई है।